कर्ताव्य पच्पर दिखेगा भारत का दम गणतंत्र दिवस परेड में इन स्वदेशी हतियारों की ओगी प्रदर्शुनी आज से ठीक 75 वर्ष पहले यानि साल 1950 में भारत ने देश का पहला गणतंत्र दिवस मनाया था 1950 से लेकर आज तक हर साल इस खास मोके पर राजधानी दिल्ली में एक भव्य कारिक्रम आयोजित किया जाता है इस कारिक्रम में भारती सेना की ताकत का नजारा भी देखने को मिलता है गणतंत्र दिवस पर होने वाली इस परेड को देखने के लिए दिल्ली समेत देश के कई राज्यों से लोग पहुँचते हैं इस बार भी देश के अलग-अलग कोने से लोग राजधानी पहुचना शुरू कर चुके हैं हाला कि इस साल का गणतंत्र दिवस पिछले सालों की तुलना में कुछ अलग होने वाला है उसका कारण है इस बार गणतंत्र दिवस परेड के दोरान स्वदेशी हतियारों का प्रदर्शन जी हाँ ये मौका इसलिए खास है क्योंकि इस से पहले तक गणतंत्र दिवस के परेड में विदेशी हतियारों को शामिल किया जाता था लेकिन इस साल यानि साल 2024 के गनतंत्र दिवस के मौके पर दुनिया बड़ी संख्या में Made in India हतियारों को देखेगी आईए अब आपको थोड़ा डिटेल में लिए चलते हैं कि इस बार कौन-कौन से वो स्वदेशी हतियार है जिनका प्रदर्शन किया जाएगा और वो हतियार कितना खतरनाक है पिनाका रोकेट लॉंचर इन हतियारों की श्रेणी में सबसे पहले आता है पिनाका मल्टी बेरल रोकेट लॉंचर स्वदेशी इस रोकेट लॉंचर की अपनी स्पीड है जो काफी फेमस है चमाली सेकंड के भीतर बारा रोकेट दाख सकने वाले इस लॉंचर की डिजाइन को DRDO यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के लेब आर्मामेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट इस्टेबलिशमेंट ने तयार किया है खास बात यह है कि किसी भी मौसम और परिस्थिती में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है पिनाका को तयार करने के लिए साल 1986 में DRDO को 26 करोड रुपे दिये गए पहली बार इस रोकेट लॉंचर से 1999 की जंग में पाकिस्तानी सेना पर हमला किया गया और यह हमला कामियाब भी रहा इसके बाद 2000 की दशक में सिस्टम के कई रेजिमेंट्स लाए गए स्वदेशी हतियारों में एक नाम प्रचंड हेलिकॉप्टर का भी शामिल है यह एक लाइट कॉमबेट हेलिकॉप्टर है जो 16,400 फिट की उचाई तक हतियार लेकर उड़ सकता है इसे भारतिय सेना और इंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने मिलकर तयार किया है यह हेलिकॉप्टर 15.5 फिट उचा और 51.10 फिट लंबा है इसकी कॉमबेट रेंज 550 किलो मिटर है और यह लगबग 3.15 गंटे तक लगातार उड़ान भर सकता है इसकी उड़ने की रफ़तार 268 किलो मिटर प्रतिगंटा है 20 mm की तोप के साथ में 4 अन्य हतियार भी यह केरी कर सकता है इस हेलिकॉप्टर की जरूरत सबसे पहले साल 1999 में कारगिल युद्ध के वक्त महसूस हुई थी भारती सेना के पास ऐसा हेलिकॉप्टर होना चाहिए जो पहाड की चोटियों तक आसानी से जा सके और वहाँ पर आपरेशन चलाया जा सके इसके बाद भारती सेना ने इंदुस्तान Aeronautics Limited यानी HL के साथ मिलकर केस पर काम शुरू किया इस हेलिकॉप्टर को साल 2006 में बनाने का काम शुरू हुआ चार साल बाद यानी 2010 में इसका पहला ट्रायल किया गया और नवंबर 2020 में आधिकारिक तौर पर इसका नाम प्रचंड हेलिकॉप्टर रखा गया हेलिकॉप्टर दुरू को इंदुस्तान Aeronauticals Limited यानी HL ने तयार किया है इसलिए आज से ये हेलिकॉप्टर पूरी तरह स्वदेशी है वर्तमान में भारत की तीनो सेनाओं के पास भारी मात्रा में इस शांदार हेलिकॉप्टर की फ्लिट है इसकी खास बात यह है कि इससे हमला भी कर सकते हैं इस हेलिकॉप्टर को दो पाइलट उड़ाते हैं और एक बार में 12 सेनिक बैठ सकते हैं ध्रूग की लंबाई 52.1 फिट और उचाई 16.4 फिट है। इसकी अधिक्तम गती 291 किलोमेटर प्रती घंटे हैं। स्वदेशी हतियारों में एक नाम BMP2 टैंक का भी है। तरफ गूम कर वार कर सकता है। हलके होने के कारण इसे पहाड़ी शेत्रों में ले जाना भी आसान होता है। वर्तमान में इस टैंक की सबसे ज़्यादा तैनाती चीन सीमा पर की जाती है। BMP2 टैंक का वजन 14,000 किलोग्राम है और अपने वजन के कारण ही ये टैंक फिलाल सबसे खतरनात हतियारों में से एक है। MR-7 मिसाइल इस मिसाइल को DRDO ने इजराइल की IAI कंपनी की मदद से बनाया था। ये एक मध्यम रेंज की सतर से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। इसकी खासियत यह है कि इसमें कमांड पोस्ट, मल्टी फंक्शन राडार, मोबाइल लॉंचर सिस्टम जैसी चीजे लेस हैं। MR-7 मिसाइल हवा में 2448 किलोमेटर पतिगंटा की रफ्तार से दुश्मन की तरफ हमला करती है। इतना ही नहीं इस मिसाइल से धुवा भी बिल्कुल कम होता है और स्पीड भी काफी ज्यादा है। इसकी वज़ा से दुश्मन इसे ट्रैस नहीं कर पाता। एक बार अगर MR-7 मिसाइल को लॉंच कर दिया गया तो यह आसमान में सीधे 16 किलोमेटर तक के टारगेट को गिरा सकती है। वैसे इसकी रेंज 100 किलोमेटर तक है यानि यह मिसाइल बड़ी ही आसानी से 100 किलोमेटर के रेंज में आने वाले दुश्मन यान, विमान, ड्रोन या मिसाइल को नेस्तनाबूत कर सकती है। T-90 भिश्म टैंक भारत ने रूस से 310 T-90 टैंक खरीदने का सौधा किया था। इन 310 टैंकों में से 124 टैंक तो देश ने रूस से सीधे तयार करके मंगवाये थे लेकिन बचे टैंकों को यही अपने देश में तयार किया गया। रूस के T-90 को भारत ने अपने हिसाब से बदल कर उसका नाम भिश्म रख दिया है। तो इस बार का गनतंत्र दिवस कई लिहाच से अहम होने वाला है लेकिन अहम होने वाला है गनतंत्र दिवस की परेड के दोरान स्वदेशी हतियारों का प्रदर्शन। आपको भी गनतंत्र दिवस की धेड सारी शुब काम नाए।